दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ ठंडी के लिए स्पेशल recipe गर्मा गर्म खस्ता आलू की कचौड़ी। जैसे हलवाई बनाते हैं ना, उस तरीके से बनाएँगे हम। ठंडा होने के बाद भी क्रिस्पी रहेगा और फूला फूला टेस्टी टेस्टी। आप देख सकते हैं क्रिस्प कितना है तो एक बार ट्राई करें। और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने एक बर्तन मिक्सिंग बाउल, उसमें डाल लेंगे 2 कप आटा या फिर maida भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें डाल लेंगे एक चम्मच अजवाइन, इस तरीके से हाथ पर मसल करके, इसे अच्छी खुशबू आएगी मसल देंगे तो। और डाल लेंगे आधी चम्मच नमक और मिक्स कर देंगे। अब डाल लेंगे मोइन करने के लिए इसमें तेल या फिर देसी घी भी आप डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पर चार चम्मच तेल डाला है। गुनगुना तेल डालेंगे तो ज़्यादा क्रिस्प बनेगा और अच्छे से मसल देंगे, आटे के अंदर मोइन कर देंगे। बिल्कुल इस तरीके से मुट्ठी बंध जाए तो आटा इस तरीके से मोइन करना, फिर कचौड़ी बहुत ही खस्ता बनेगी। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटे का डो तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा रोटी की तरह ढीला भी नहीं करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा ही पानी डालना है और आटे का डो तैयार कर लेना है। अब यहाँ पर देख सकते हो डो हमारा तैयार है। बिल्कुल इस तरीके से हमें डो तैयार करना है। ना तो ये बहुत ज़्यादा सख्त है और ना ही बहुत ज़्यादा लूज है। अब इसे साइड में रखते हैं कपड़े से ढक करके। अब इसकी स्टफिंग तैयार करते हैं। तो यहाँ पर उबला हुआ आलू लिया है मैंने, इसका छिलका निकाल करके इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। तो यहाँ पर आलू को भी मैश कर लिया है। अब आलू के लिए मसाले तैयार करते हैं। नॉर्मल पराठों से थोड़ा सा अलग मसाला तैयार करेंगे। तो दो चम्मच यहाँ पर साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ और आठ से दस काली मिर्च के दाने और चार से पाँच लौंग डाला है मैंने। यहाँ पर भुना हुआ चना का दाल, रोस्टेड चना दाल दो चम्मच। आप इसकी जगह बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक लाल मिर्च भी डाल लेंगे और मसाले को भून लेंगे इस तरीके से। मसाले ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सी के जार में डाल करके क्रश कर लेना है। बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसेंगे, क्रश करेंगे। तो यहाँ पर मिक्सी के जार में डाल करके मसाले को मैंने क्रश कर लिया है। अब एक पैन में डाल लेंगे दो चम्मच तेल और इसमें डाल देंगे एक चम्मच अजवाइन। आप चाहो तो जीरा भी डाल सकते हो, क्योंकि जीरा हमने भून के पीस दिया है तो इसको स्किप किया है। दो कटी हुई हरी मिर्च और ग्रेट किया हुआ एक चम्मच अदरक और इसे हल्का सा भून देंगे और डाल देंगे वन फोर्थ चम्मच हींग और एक बार मसालों के साथ मिक्स कर देंगे।
अब इसमें डाल देंगे भुने और पिसे हुए मसाले। इसी टाइम पर हमें दो चम्मच बेसन डाल करके इसमें भून लेना है, अगर रोस्टेड चना का दाल घर में ना हो एट ए टाइम तो। अब एक बार मसाले को मैंने मिक्स कर दिया है और इसमें मैश किया हुआ आलू डाल देंगे। इस तरीके से आप एक बार कचौड़ी बना करके देखना। आलू के पराठे के लिए जो हम आलू तैयार करते हैं नॉर्मल, उससे बिल्कुल अलग बनेगा, कड़क और टेस्टी, जैसे हम मार्केट से लाते हैं, होटल से लाते हैं उस तरीके से। और इसी बीच नॉर्मल नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा इसमें काला नमक डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करते हुए ही मैं धनिया का पत्ता डाल देती हूँ एक मुट्ठी भर के। अब आलू को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद में गैस का फ्लेम मैं यहाँ पर ऑफ कर दी हूँ और आलू को एक दूसरे बर्तन में निकाल करके ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इस तरीके से फैला दे, जल्दी ठंडा हो जाएगा। इस समय मैं नमक टेस्ट करके देख लेती हूँ। आप भी बनाना तो नमक टेस्ट करके देख लेना। तो नमक यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट है, थोड़ा कम हो तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर आलू ठंडा हो चुका है, थोड़ा सा खटास देना है तो यहाँ पर आप आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर मैंने नहीं किया है, मुझे यूँ ही अच्छा लगता है। तो जितना बड़ा हमें कचौड़ी बनाना है उतनी ही बड़ी आलूओं का गोली तैयार कर लेना। इस तरीके से बॉल जैसा बना करके रख ले, ताकि जब हम कचौड़ी के अंदर स्टफ़ करें फिर हमें आसानी से हो जाए, दिक्कत ना हो। तो मैंने जितनी कचौड़ी बनानी है उतने आलू का ये जो बॉल बना करके एक जगह रख लिया है। अब आटे पर से कपड़ा हटा करके एक बार मसल देंगे और इसकी लोई काट लेंगे। तो यहाँ पर मैदा को लंबा करके जितनी कचौड़ी बनाना हो इतनी इसकी लोइयाँ तैयार कर ले और इस तरीके से गोल करके हम तो अक्सर बनाते हैं तो मालूम है कैसे करना है, फिर भी आप जान ले कचौड़ी खस्ता और परफेक्ट कैसे बनेगा। तो बीच का जो सरफेस है उसे मोटा रखें और किनारा पतला करें। अंगूठा से दबाते हुए इसकी परफेक्ट कटोरी जैसा तैयार कर ले। तो सरफेस मैंने मोटा रखा है और किनारा पतला रखा है। देखिए आलू डालने से बिल्कुल परफेक्ट अंदर कटोरी के अंदर चला गया आज, जो हमने आटे की कटोरी बना रखी है। अब इस तरीके से चारों तरफ से सील कर देंगे और ऊपर जो आटा निकल रहा है उसके नीचे जहाँ स्टफिंग भरी है अच्छे से दबा दे, अंगूठा से अच्छे से दबा देंगे तो न फूटेगा न फटेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। जो एक्स्ट्रा है उसे निकाल देंगे। अब उंगली से दबा देंगे तो देखा ना बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर लोई बन करके तैयार हुई है। और बीच में इस तरीके से दबा देंगे, बीच में दबाएंगे तो कचौड़ी अच्छे से परफेक्ट फूलेगी। तो बीच में ही हथेली से इसे दबा देना। और इसी तरीके से मैं सारे कचौड़ियों को बना करके एक जगह रख लूँगी।
याद रहे, कचौड़ी तभी फूलेगी जब इस तरीके से बीच में आप प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर मैंने बना करके कचौड़ी रख ली है। अब तेल गरम होने के लिए रखा है। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होने देना है। चूल्हे पर तेल चढ़ा दीजिए, गैस का फ्लेम ऑन कर दीजिए और साथ में ही कचौड़ियों को डाल दीजिए। बीच में ही दबा करके डालना। जैसे जैसे तेल गर्म होगा, कचौड़ियाँ इसमें तलेगी और खस्ता और फूली फूली सी बनेगी। तो धीमे फ्लेम पर हमें कचौड़ी को फ्राई करना है। एक तरफ़ से लगभग चार मिनट मैंने इसे फ्राई किया। आप देख सकते हो हल्का हल्का सा कलर आ गया और कचौड़ियाँ अच्छे से फूल गई है। एकदम फूली फूली बनेगी और कड़क बनेगी। तो धीमे आंच पर कचौड़ियों को हमें तलना है। यहाँ पर देख सकते हो कचौड़ियाँ तल करके तैयार हो गई है। थोड़ा सा टाइम लगेगा पर बिल्कुल हलवाई जैसा परफेक्ट कचौड़ी बनेगी। आलू भरिए, मूंग की दाल भरिए, कुछ भी भरे, इसी तरीके से बनाएँगे तो कचौड़ियाँ बिल्कुल हलवाई जैसा परफेक्ट फूली फूली खस्ता क्रिस्प बनेगी। ठंडा होने के बाद भी ये क्रिस्पी रहेगी, बिल्कुल ना पचकेगा, ना टूटेगा, ना फूटेगा। आप देख सकते हो कितना परफेक्ट आलू की कचौड़ी बन करके तैयार हुई है, एकदम सख्त। यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ, आप देखिए, कुछ भी करने से ये जल्दी टूटेगा नहीं। इस तरीके से एकदम क्रिस्पी खस्ता और टेस्टी टेस्टी कितना परफेक्ट है, आप यहाँ पर देख सकते हो। इस तरीके से कचौड़ी को सर्व करें और गरम गरम खाएँ या फिर ठंडा खाएँ, परफेक्ट ही रहेगा। तो आलू की कचौड़ी इस तरीके से तैयार करना। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। Bye bye.